नमस्कार फ्रेंड्स, मैं संतोष पाटिल, Santosh Roofing के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, काफ़ी बार ऐसे हो जाता है कि जब भी हमें घर बनाना है तो फिर उसके ऊपर Sloping Slab बनाना है या फिर उसके ऊपर Fabrication Structure बनाना है, उसमें काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है। प्राइस के बारे में भी कन्फ्यूजन होता है, उसके आ, मतलब बनने के बाद उसके जो यूजेस है उसके बारे में भी काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन रहता है। आज मैं कन, वो पूरे कन्फ्यूजन आपके दूर करूँगा। फ्रेंड्स, पहली बात तो दोनों में एक कंपैरिजन है। ये जो जो Fabrication Structure बनाते हैं, स्टील का स्ट्रक्चर बनाते हैं, ये काफ़ी लाइट वेट रहता है और जिसकी वजह से आपके जो बिल्डिंग का जो ढांचा रहता है वो भी आपने थोड़ा सा अगर लाइट वेट करते हैं तो फिर वहाँ पे भी आपके पैसे बच सकते हैं और ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो कि Sloping Slab अगर बनाते हैं उसका खर्चा करीब तीन गुना ज़्यादा जाता है फैब्रिकेशन के कंपैरिजन में अगर हम देखते थे। और उसके ऊपर आपको वाटर प्रूफिंग भी करना ज़रूरी होता है, उसकी लेवल करनी ज़रूरी होती है, क्योंकि Sloping Slab जब भी हम बनाते हैं तो फिर थोड़ा सा रॉ रहता है, उसकी लेवल नहीं रहती है जब बनाते हैं तो, तो उसके बाद में उसको एक बार लेवल और उसका वाटर प्रूफिंग करना ज़रूरी रहता है। ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और मैं तो बोलूँगा कि करीब वन थर्ड प्राइस में ही आपका फैब्रिकेशन का पूरा स्ट्रक्चर बन जाता है। दूसरी एक सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि ये जो वाटर प्रूफिंग की ज़रूरत होती है, जैसे कि Sloping Slab अगर बनाते हैं तो उसको वाटर प्रूफिंग करना ज़रूरी ही है, अदरवाइज़ वहाँ से पानी लीक होने के चांसेस है। जो कि Fabrication Structure पे वैसे होने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर वहाँ पे आप अगर डबल ग्रू रूफ टाइल कोई भी लगाते हैं तो फिर चल जाएगा और वहाँ पे कोई वाटर प्रूफिंग की ज़रूरत नहीं होती है। और अगर कहाँ से अगर ऐसा कुछ आपको लीकेज को फाउंड होता है तो फिर ईजिली आप ऊपर जाके रिपेयर कर सकते हैं। जो कि Sloping Slab में अगर ऊपर से कहीं लीकेज फाउंड हो जाता है तो फिर कोई गारंटी नहीं होती कि बिल्कुल वही से लीकेज हो रहा है और आपको सर्च करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो सकता है। Sloping Slab अगर आप घर पे बनाते हैं तो डैम श्योर वहाँ से चोरी होने के कोई चांसेस नहीं है, ये वो उतना ही सही है, क्योंकि काफ़ी सारे क्लाइंट्स ने मुझे भी बताया था कि नहीं अगर Sloping Slab रहता है तो वहाँ पे चोरी नहीं हो जाएंगे, लेकिन Fabrication Structure होने के बाद चोरी हो सकती है करके काफ़ी सारे लोगों ने मुझे बताया था। लेकिन मेरे 20 साल के करियर में आज तक मुझे ऐसा कोई भी केस नहीं आया है जिन्होंने मुझे बताया कि घर के ऊपर छत के ऊपर का रूफ टाइल निकाला है और वहाँ से कोई बंदा अंदर आया और चोरी किया है। आज तक कोई भी ऐसे नहीं केस हुआ है। लेकिन हम ये पकड़ के भी चलेंगे कि अगर ऐसा कुछ हो सकता है, अगर ये केस ये अगर हम कंसिडर करके चल रहे हैं तो फिर जनरली जो दो Purlin के बीच में जो अंतर रहता है वो ज़्यादा से ज़्यादा 12 से 13 इंच के बीच में रहता है, जिसमें से इंसान आराम से अंदर घुस सकता है। तो फिर अगर उसके बीच में अगर हम एक और पाइप डाल सकते हैं या फिर एक और एंगल वहाँ पे अगर वेल्ड कर देते हैं तो फिर वहाँ से कोई भी पर्सन छः इंच के डिस्टेंस में से अंदर आएगा नहीं बिल्कुल, और वहाँ से कोई चोरी होने के कोई चांसेस नहीं रहेंगे। तो फिर आप यहाँ पे निश्चिंत रह सकते हैं। और एक सबसे बात जो बढ़िया बात है वो है रिप्लेसमेंट। जनरली अगर हम Sloping Slab बनाते हैं तो वहाँ पे अगर आपको कुछ रिनोवेट करना है, वहाँ पे वो स्लो Sloping Slab निकाल के अगर कुछ करना है तो काफ़ी ज़्यादा नुकसान की बात है और बहुत ज़्यादा आपके घर पे हेयर क्रैक्स भी आ जाएंगे, लीकेज होने की समस्या बहुत ज़्यादा रहेगी और वो बहुत ज़्यादा दिक्कत वाला भी काम रहेगा, जो कि ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान ही करेगा। लेकिन Fabrication Structure अगर हम बनाते हैं और उसके घर के ऊपर रूफ टाइल लगाते हैं, अगर आपको ऐसे लगता है कि चलो ये पूरा तोड़ना है और फिर से ऊपर और एक माला आपको चढ़ाना है, तो फिर वैसे आप कर सकते हैं, वो पूरा Fabrication Structure अनइंस्टॉल कर सकते हैं, उसके ऊपर जो भी है और एक स्लैब डाल के उसके ऊपर आप वही Fabrication Structure फिर से लगा सकते हैं और उसके ऊपर वही टाइल यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा बहुत नुकसान हो सकता है लेकिन ज़्यादा नहीं, मेरे ख्याल से ज़्यादा से ज़्यादा पाँच या दस परसेंट ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान हो जाएगा, उससे ज़्यादा होगा नहीं। जनरली Fabrication Structure और Sloping Slab में और एक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये बात है कि Sloping Slab बनाने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। जैसे कि अगर आज हम बनाने का बनाने का डिसीजन ले लेते हैं तो पूरा उसका जो स्टील वगैरह है वो पूरा उसके डिज़ाइन के हिसाब से पूरा अलाइन करके लेना है, बाद में उसको कंक्रीटिंग करना है, कंक्रीटिंग के बाद करीब अट्ठाईस दिन तक उसको क्यूरिंग करना है, वो अट्ठाईस दिन होने के बाद उसके ऊपर लेवल और वाटर प्रूफिंग करके लेना है, फिर से उसको अट्ठाईस दिन पानी देना है और उसके ऊपर बाद में हम उसको जाके टाइल लगा सकते हैं। तो उसमें जो टाइम जाएगा करीब ढाई तीन महीने का टाइम स्पेन जाता है, जो कि आप अगर steel structure बनाते हैं तो उतना ही जो काम है वो ज़्यादा से ज़्यादा दस या बारह दिन में कंप्लीट हो सकता है। रेडी टू यूज़ है तो फिर वो उसमें ज़्यादा टाइम जाएगा नहीं, आपका टाइम बहुत बच जाएगा अगर हम Fabrication Structure बनाते हैं तो। और एक सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात ये है कि अगर हम गटर लगाना चाहते हैं, जो अगर कोई पहले से ही पूरा फैब्रिक ये Sloping Slab डाला है और उसके ऊपर बाद में हमें अगर सामने से कोई गटर लगाना है क्योंकि पानी सामने घर के सामने गिर रहा है और कहीं पे दिक्कत आ रही है, तो फिर वहाँ पे काम करते वक्त काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ सकती है। जो फैब्रिकेशन मतलब वहाँ पे अगर गटर लगानी है तो उसके जो ब्रैकेट्स है वो इजीली वहाँ पे नहीं बैठते हैं, तो ये एक सबसे बड़ी दिक्कत है जो कि Fabrication Structure होने के बाद वहाँ पे हम इजीली वहाँ पे कहाँ पे भी वेल्ड कर सकते हैं और इजीली वहाँ पे गटर लगा सकते हैं। ये भी एक सबसे इम्पोर्टेंट बात है। आ, मैं आपको एक बात बताऊंगा कि जैसे कि मैंने बोला कि आ, जो खर्चा रहेगा वो करीब तीन गुना ज़्यादा रहेगा Fabrication Structure के अगेंस्ट जो Sloping Slab का रहेगा, क्योंकि दोनों के दोनों भी केस में जो रूफ टाइल लगने वाली है सेम ही लगने वाली है, उसमें कोई फ़र्क नहीं है। उल्टा ज़्यादा अगर Sloping Slab के बारे में अगर बात करते हैं तो वहाँ पे टाइल लगने में ज़्यादा खर्चा आ जाता है, क्योंकि वहाँ पे सीमेंट एडिशनल लगता है और उसके ऊपर टाइल लगानी होती है, सीमेंट की बीडिंग्स बनानी है और उसके ऊपर टाइल रेस्ट करना होता है, तो फिर ये एक सबसे ज़्यादा दिक्कत वाली बात है। तो फिर आप अगर आप अपने घर के लिए ऐसा कुछ सोच रहे हैं तो फिर मैं आपको डैम श्योर बोलूँगा कि आप ज़्यादातर स्टील के बारे में ही सोचिए। अगर Sloping Slab के बारे में अगर आप सोच रहे हैं तो फिर वहाँ पे आपका ज़्यादा खर्चा भी जाएगा और टाइम भी ज़्यादा कंज्यूम हो जाएगा। तो फिर मुझे लगता है कि ये वीडियो से आपको कुछ तो आइडिया आई होगी कि जिसमें से आप डिसीजन ले सकते हैं कि कौन सा रूफ करना सही है और कौन सा रूफ करना सही नहीं है। अगर ये हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा है तो फिर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मैं संतोष पाटिल, Santosh Roofing के यूट्यूब चैनल से। धन्यवाद फ्रेंड्स।